सरकारी संपत्तियों के जरिए पैसा कमाने वाली नेशनल मोनेटाइजेशन योजना यानी NMP का लक्ष्य पिछड़ता देख केंद्र सरकार और नीति आयोग ने राज्यों में एसेट मोनेटाइजेशन को बढ़ावा देने की योजना बनाई और अलग-अलग मंत्रालयों से कहा है कि संपत्ति बिक्री को लेकर राज्यों को दिशा निर्देश जारी करें। रिपोर्ट्स की माने तो ऊर्जा मंत्रालय ने पहले ही ट्रांसमिशन संपत्तियों की मोनेटाइजेशन के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं और दूसरे मंत्रालय, मंत्रालय भी अब इस दिशा में आगे बढ़ सकते हैं। सर, किन-किन राज्यों से बात चल रही है और कौन सी एसेट्स बेचने की बात चल रही है?
एसेट मोनेटाइजेशन यानी सरकार की संपत्तियों की बिक्री की पूरी योजना जो पिछले बजट का सबसे की सबसे बड़ी घोषणा थी और उससे पहले भी सरकार पिछले दो बजटों से निजीकरण और प्राइवेटाइजेशन की तमाम कोशिशें कर रही। जितना शोर शराबा, जितनी बहसें, जितने आरोप प्रत्यारोप इस पूरी मुहिम पर दिखते हैं, उसके मुकाबले नतीजे बेहद कम रहते हैं। और पिछले साल जब सरकार ने इतनी बड़ी एसेट मोनेटाइजेशन पाइपलाइन की घोषणा की थी और ये कहा था कि हम एक से डेढ़ लाख करोड़ रुपए की सरकारी संपत्तियाँ हर साल बेचेंगे, तो ये माना गया था कि शायद गंभीरता के साथ ये संपत्तियाँ बेची जा पाएंगी, पर उसका रिकॉर्ड कितना खराब रहा है, हम बजट के करीब खड़े हैं। एसेट मोनेटाइजेशन लगभग असफल है, कम है कंपनी न तो सरकारी संपत्तियों को ग्राहक मिले हैं और न उन्हें सफलता के साथ बेचा जा पाया है। अब ये कोशिश राज्यों के साथ की जा रही है। आ, ये समझना आ, थोड़ा सा मुश्किल है कि जो केंद्र सरकार अपनी तमाम व्यवस्था के बाद अगर अपनी संपत्तियां नहीं बेच पा रही तो राज्य सरकारों को बेचना कितना आसान होगा। लेकिन तात्कालिक तौर पर पांच ऐसे राज्य हैं जिन पर निगाहें हैं जहां पर सरकारी संपत्तियों की बिक्री या निजीकरण का एक दौर शुरू हो सकता है। इसमें गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश हैं। यहां से जो संपत्तियां बेची जाएंगी उसमें हाईवेज और एक्सप्रेसवेज हैं। स्टेट के जो हाईवे होते हैं, राज्यों के राजमार्ग होते हैं और एक्सप्रेसवे हैं। पावर ट्रांसमिशन नेटवर्क हैं राज्यों के, जिनकी हालत वैसे भी खराब है, है राज्यों को भी पावर ट्रांसमिशन नेटवर्क में पैसे डालने हैं। सरकारी बस टर्मिनल हैं और जो वेयर हाउसेज सरकार की तरफ से बने हुए वेयर हाउसेज हैं जिनमें कि सरकार, राज्य सरकारें अनाज खरीद कर एफसीआई के लिए या राशन प्रणाली के लिए रखती हैं। इन्हें इनके को मोनेटाइज करना या तो इन्हें बेचना या इन्हें लीज पर देना या ट्रांसफ़र करना, इस प्रक्रिया की कोशिश करने के लिए नीति आयोग ने राज्यों से कहा है। हालांकि जैसा अतीत है, जैसा अनुभव है केंद्र सरकार की तरफ से, केंद्र सरकार की वो संपत्तियां जो बेहद अच्छा रिटर्न दे रही हैं वो नहीं बिक पा रही हैं, तो राज्य सरकारों के हाईवे जिन पर जिन उन्हें वापस लेने के लिए उन्हें उनके मोनेटाइजेशन या उनके लिए निवेशक मिलेंगे, इसमें मैं शक है।
एक और खबर बजट से जुड़ी, इस बार के बजट में केंद्र सरकार की तरफ से पूंजीगत खर्च में होने वाली बढ़ोतरी पिछले दो बजटों जैसी रहने की संभावना है। बजट 2022 में सरकार ने 7.5 लाख करोड़ रुपए के पूंजीगत खर्च की घोषणा की थी और 2021 में हुई घोषणा के मुकाबले ये 35 फीसद ज़्यादा था। 2021 में भी यही हुआ था, तब 5.5 लाख करोड़ रुपए के पूंजीगत व्यय की घोषणा की गई थी। 2020 के मुकाबले ये भी 34 फीसद ज़्यादा थी। सर, इस बार कितनी बढ़ोतरी की संभावना है?
सरकार ने इस बार शायद बजट में जो बड़े खर्च की संभावना है वो 25 फीसदी के आसपास बढ़ोतरी की, की गुंजाइश दिखाई दे रही, जो पिछले साल की बढ़ोतरी से कम हो सकती है। पिछले दो साल के बजटों में सरकार ने पूंजी खर्च में बड़ी बढ़ोतरी की थी, करीब साढ़े सात आठ लाख करोड़ रुपए था। ये माना जा रहा है कि इस बार साढ़े नौ लाख करोड़ रुपए के आसपास के बजट की पूंजी खर्च के बजट की संभावना है। पूंजी खर्च थोड़ा तकनीकी शब्द है, पर इसे ऐसे समझना चाहिए कि ये वो खर्च है जो सरकार सड़क पुल बनाने में, रिफाइनरीज खोलने में, खदानें खोलने में यहाँ पर निवेश करती है। हालांकि सरकार भारत की अर्थव्यवस्था में जीडीपी में सरकारी खर्च का हिस्सा बहुत छोटा है, लेकिन फिलहाल मंदी की इस स्थिति में बाजार में डिमांड के लिए इस खर्च को काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। और ये माना जाता है कि सर, जो सरकार बजट में जितना अधिक कैपेक्स या कैपिटल एक्सपेंडिचर लेकर आती है, वो सरकार उतना ही उन, उन परियोजनाओं पर निवेश करना चाहती है जहां से रोजगार या मांग आ सकती है। हालांकि रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। पिछ, पिछले साल अगर हम देखें तो पिछले साल वैसे सरकार का ओवरऑल पूंजी खर्च पिछले साल की तुलना में ज़्यादा रहा, पर सारे मंत्रालयों का प्रदर्शन एक जैसा नहीं दिखाई दिया। हाईवे मिनिस्ट्री और रेलवे मिनिस्ट्री ने अपने पूंजी खर्च आउटले का करीब नवंबर तक 80 परसेंट हिस्सा पूरा कर लिया था। हाईवे मिनिस्ट्री ने एक लाख उनचास हज़ार करोड़ रुपए का का जो एलोकेशन था उसका 80 परसेंट हिस्सा खर्च किया और रेलवेज ने एक लाख सत्तासी हज़ार करोड़ के आवंटन का करीब चौरासी परसेंट हिस्सा खर्च किया है। लेकिन इसके बाद telecom ministry, housing ministry, atomic energy, ये प्रमुख मंत्रालय हैं जो अपने खर्च का, अपने आवंटित खर्च का जो पिछले साल उन्हें मिला था नवंबर तक, उसका सैंतालीस, बयालीस, तैंतालीस, पचास फीसदी हिस्सा खर्च कर पाए हैं।
सर, सरकार खर्च करेगी ठीक है, लेकिन क्या सरकार के खर्च करने से बात बनेगी? निजी निवेश तो बड़ी चुनौती है, वो कब लौटेगा, कितना लौटेगा और ये कितना सहारा दे पाएगी अर्थव्यवस्था को?
क्या प्राइवेट कैपेक्स ही भारत की ग्रोथ का का मुख्य ईंधन है, या वही मुख्य वही मुख्य ऊर्जा और विटामिन है जिसके जरिए निवेश आता है, निजी कंपनियों का निवेश भारतीय अर्थव्यवस्था में उसी पर सब कुछ निर्भर है। और इसलिए सरकार ने बार बार कर रियायतों के जरिए, सस्ते कर्ज के जरिए इस बात की कोशिश करती है कि निजी कंपनियां निवेश करें और उत्पादन बढ़ाया जाए। अभी फिलहाल तीसरी तिमाही तक के जो दूसरी तिमाही तक के आंकड़े हैं उसमें कैपेक्स रिवाइवल कोई किसी बड़े रिवाइवल के संकेत नहीं मिले हैं। पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर फर्म्स ने आ, का जो टोटल प्रोजेक्ट है वो ईयर ऑन ईयर सीएमआई का डेटा बताता है कि करीब चौवालीस परसेंट अप है, छः दशमलव एक लाख करोड़ रुपए के आसपास के प्रोजेक्ट हैं। पिछले तीन क्वार्टर्स में में ज़्यादा है, लेकिन अभी प्री कोविड लेवल से ऊपर का कैपेक्स नहीं पहुंचा है। अब यहाँ दो चीज़ें और महत्वपूर्ण ध्यान रखने वाली हैं कि निजी कंपनियां या निजी निवेश बाजार में तब आएगा जब उन्हें मांग दिखाई देगी, और बाजार के सारे आकलन फिलहाल अगले छः से सात महीनों के लिए इस बात का संकेत नहीं दे रहे हैं कि भारतीय बाजार में मांग है और अगला साल भारत की अर्थव्यवस्था में इस साल से ज़्यादा कमज़ोर विकास दर का हो सकता है। और शायद यही वजह भी है कि सरकार भी इस भी इस साल पिछले साल की तुलना में थोड़ा कम निवेश करेगी, पूंजी निवेश पूंजी खर्च में ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं करेगी और घाटे को संतुलित करने की कोशिश करेगी। लेकिन सरकार के पूंजी खर्च से बड़ा काम होने वाला नहीं है। जब तक निजी कंपनियां निवेश करना नहीं शुरू करेंगी, उनके उनकी परियोजनाएं नहीं आएंगी, अर्थव्यवस्था में मांग का पहिया तेजी से घूमेगा, इसकी उम्मीद कम है।